आप लोगों को मालूम होगा कि 14 सितंबर को हर साल राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है और देखिए 10 जनवरी को विश्व हिन्दी दिवस के रूप में आप लोग मनाते हैं। तो 14 सितंबर को केवल आप देखिए भारत में हिंदी दिवस मनाया जाता है और 10 जनवरी को पूरी दुनिया भर में हिंदी दिवस मनाया जाता है। और इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसके कम से कम 4 से 5 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के उनका मूल्यांकन करिए, आपकी समझ में आ जाएगा कि कहाँ से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज इन दोनों दिवसों के बारे में हम लोग एक ओवरव्यू ले लेंगे और इससे अगर आपकी परीक्षाओं में इससे क्वेश्चंस आते हैं तो आसानी से आप लोग उनका जवाब दे पाएंगे। ठीक है, देखिए हमारा प्यारा भारत है, अपने पड़ोसियों को अगर आप देखें तो पाकिस्तान हो गया, जो आप सभी जानते हैं कि 1947 तक हमारा ही हिस्सा था, और अफगानिस्तान हो गया, चाइना हो गया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार और ये आपका पड़ोसी श्रीलंका देखने को मिलेगा। पाक जलडमरू, मन्नार की खाड़ी आपको यहीं देखने को मिलती है। और देखिए मैकमोहन रेखा चाइना और भारत के बीच सीमा को कहते हैं, और रेड क्लिफ रेखा पाकिस्तान और भारत के बीच जो सीमा रेखा है उसे कहते हैं। डूरंड रेखा, पहले आप देखिए जब तक पाकिस्तान भारत का हिस्सा था तब तक भारत और अफगानिस्तान के बीच देखने को मिलती थी। अब ये भारत किसके, जब से भारत से अलग हुआ पाकिस्तान, तो ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच आपको डूरंड रेखा देखने को मिलेगी। तो ये क्वेश्चंस भी पूछ लेता है कई बार। और 14 सितंबर को भारत में हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं और इस दिन को मनाने के पीछे एक कारण देश में अंग्रेजी भाषा के बढ़ते चलन और हिंदी की उपेक्षा को रोकना है। एक बात और आप लोग जानते होंगे, देखिए हिंदी हमारी राष्ट्रीय भाषा नहीं है, ये आप लोग क्लियर समझ लीजिएगा। और देखिए हिंदी को किस तरह से आप देखिए कि महत्व नहीं दिया जाता है। आपने देखा होगा कि अगर किसी को हिंदी नहीं आती है तो कोई बात नहीं, कोई शर्म की बात नहीं रहती उसके लिए। अगर उसे अंग्रेजी नहीं आती है तो वो शर्म करता है। और आपने देखा होगा जो सरकारी नौकरी हो या आप देखिए प्राइवेट नौकरी हो तो उसमें अंग्रेजी को महत्व दिया जाता है। और आप देखिए कई नौ कई प्राइवेट कंपनियां जहां आप लोगों को हिंदी आती है तो नौकरी नहीं दी जाएगी, और आप देखिए कि अगर आपको इंग्लिश आती है तो तुरंत आपको नौकरी मिल जाएगी। तो इस तरह का भेदभाव भी देखने को मिलता है। और हिंदी दिवस का अगर आप इतिहास देखें तो देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी को 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत गणराज्य की आधिकारिक भाषा के रूप में मान्यता अप रूप में अपनाया गया था। और हिंदी की लिपि क्या है? देवनागरी। काका कालेलकर, मैथिली शरण गुप्त और हजारी प्रसाद द्विवेदी, सेठ गोविंदास ने हिंदी को राजभाषा बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया और पहला हिंदी दिवस उन्नीस सौ तिरपन में मनाया गया था। ये भी आप लोग याद रखिएगा, पहली बार हिंदी दिवस कब मनाया गया था? उन्नीस सौ तिरपन में। हिंदी के अलावा दूसरी अंग्रेजी दूसरी आधिकारिक भाषा है संविधान के अनुच्छेद दो तीन सौ तैंतालीस में। हिंदी को आप देखते हैं कि आठवीं अनुसूची में की भाषा में भी शामिल किया गया है और आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं आप लोगों को ये नीचे लिखना है। अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश से संबंधित है और हिंदी शास्त्रीय भाषा नहीं है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और विश्व हिंदी बात की तो 10 जनवरी को मनाया जाता है विश्व हिन्दी दिवस को। और 10 जनवरी 1975 को नागपुर में संपन्न हुए प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन की वर्षगांठ के अवसर पर हुए आयोजन में 30 देशों के 122 प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। पहली बार यह 2006 में पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह द्वारा दुनिया भर में हिंदी को भाषा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से मनाया गया था। और हिंदी विश्व हिंदी सचिवालय भवन का उद्घाटन 2018 में मॉरिशस में किया गया था। तो इनके बारे में भी पॉइंट रखिएगा। और हिंदी भाषा के बारे में अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे हिंदी भाषा का को अपना नाम फारसी शब्द हिंद किससे प्राप्त हुआ है और जिसका अर्थ है कि सिंधु नदी की भूमि। और ग्यारहवीं शताब्दी की शुरुआत में तुर्की के आक्रमणकारियों ने सिंधु नदी के आसपास के क्षेत्र की भाषा को हिंदी यानी कि सिंधी नदी की भूमि की भाषा के नाम से नाम दिया था इसे। आधुनिक देवनागरी लिपि भी ग्यारहवीं शताब्दी में ही अस्तित्व में आ गई थी और इसमें भारत के अतिरिक्त अन्य देशों में भी हिंदी का प्रयोग होता है। इसमें आप देखेंगे दुनिया में बोली जाने वाली कुल भाषाओं में हिंदी पांचवें सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है। वर्तमान में Pakistan, Nepal, Bangladesh, America, Britain, Germany, New Zealand, संयुक्त अरब अमीरात, युगांडा, गुआना, सुरीनाम, त्रिन, त्रिनिदाद, मॉरिशस, दक्षिण अफ्रीका में भी हिंदी का प्रयोग किया जाता है, हिंदी बोली जाती है। कुछ सरकार की तरफ से प्रयास भी किए गए हैं। 1960 में शिक्षा मंत्रालय के तहत भारतीय राज्यों के गैर हिंदी भाषी लोगों, विदेशों में बसे भारतीयों और हिंदी सीखने के इच्छुक विदेशी नागरिकों को पत्राचार के माध्यम से हिंदी का ज्ञान प्रदान करने के उद्देश्य से केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना की गई थी 1960 में। भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद ने विभिन्न विदेशी विश्वविद्यालयों, संस्थानों में हिंदी चेयर की स्थापना की है। लीला राजभाषा learn Indian language through artificial intelligence Hindi सीखने हेतु एक मल्टीमीडिया आधारित सौ शिक्षण अनुप्रयोग है। और राजभाषा विभाग द्वारा विकास ई सरल हिंदी वाक्य कोश और ई महाशब्द कोश मोबाइल ऐप का भी उद्देश्य हिंदी के विकास के लिए सूचना प्रौद्योगिकी के उपयोग को सुनिश्चित करना है। और राजभाषा गौरव पुरस्कार और राजभाषा कीर्ति पुरस्कार हिंदी में योगदान को मान्यता भी देते हैं। तो एक सामान्य जानकारी है, इसके बारे में याद रखिएगा, इससे आप लोग क्वेश्चन आराम से बनेंगे तो उनके आंसर दे सकेंगे।